अस्सलामुअलैकुम, welcome to my channel home cooking with Nausheen. और आज हम अपने चैनल पर aloo matar ka salan की रेसिपी शेयर कर रहे हैं और मेरे एक सब्सक्राइबर है, उनकी डिमांड पर ये मैं शेयर कर रही हूँ रेसिपी। और आप चाहते हैं कि मैं और अच्छी इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ आऊँ तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और साइड में जो बेल बटन है उसे भी क्लिक कीजिए ताकि मेरी हर लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुँच सके। सबसे पहले हमने यहाँ पर कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई में हम डाल रहे हैं दो चम्मच तेल। तेल गरम हो चुका है और अब हम इसमें डालेंगे ज़ीरा। ज़ीरा भी फूट चुका है और अब इसमें हम डालने वाले हैं एक पतला कटा हुआ प्याज। बिल्कुल हमने पतला काटा है इसे, उसे डाल देंगे और इसे अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। साथ ही साथ अभी देख लेते हैं इसमें हमने लिए है आलू, मटर, अदरक लहसुन का पेस्ट, धनिया, कड़ी पत्ता, टमाटर और पाउडर मसाले, धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर, नमक, हल्दी पाउडर, गरम मसाला पाउडर और कस्तूरी मेथी और एक गिलास पानी इसमें जाएगा। दो आलू लिए हैं हमने और दो मुट्ठी या फिर एक मुट्ठी के करीब हमने लिए हैं मटर। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं कड़ी पत्ता। प्याज फ्राई हो चुकी है और अब इसमें दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट हम ऐड कर देंगे और इसे भून लेंगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन बिल्कुल ख़त्म हो जाए। देखिए बिल्कुल इसी तरह करना है। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं एक टमाटर कटा हुआ और टमाटर को भी हमें बिल्कुल अच्छे से नरम कर लेना है। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं सारे पाउडर मसाले हैं। आप अपनी अपनी रिक्वायरमेंट और अपने तरीके से मसाले ऐड कर सकते हो, जितना तीखा और जितना चाहिए आपको उतना ऐड कर सकते हो आप। थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाले जले ना और अच्छे से भून जाए आपस में, इसीलिए पानी ऐड कर रहे हैं।
देखिए तेल पूरा सरफेस पे आ चुका है और अब बारी है हमें मटर और आलू डालने की। आप अपनी मनपसंद की सब्ज़ी इसमें ऐड कर सकते हो, जैसे कि फ्लावर और गाजर, बीन्स। इसका टेस्ट और बढ़ा देते हैं, बट हमारे घर में आलू मटर को ज़्यादा अच्छा खाए तरह से खाते हैं, इसीलिए मैं सिर्फ आलू मटर ही डाल रही हूँ। अदरवाइज़ आप फ्लावर और बीन्स और गाजर वगैरह डाल सकते हो। अब इसमें हम पानी डाल रहे हैं ताकि आलू और मटर दोनों अच्छे से गल जाए। बिल्कुल एक गिलास पानी डाल देंगे इसमें और इसे ढक देंगे हम स्लो गैस पे पंद्रह मिनट के लिए। इसमें हम डाल रहे हैं कोतमीर और इसे ढक देंगे पंद्रह मिनट के लिए। ये पंद्रह मिनट हो चुके हैं स्लो गैस पर और आलू मटर अच्छे से गल चुके हैं। और अभी हम इसे सर्व करते हैं एक अच्छे से बर्तन में। तो देखिए देखिए हमने इसे अच्छे से सर्व कर लिया है और आप देख सकते हैं इससे कितना अच्छा कलर आया है और ये सालन बनकर बिल्कुल रेडी है। और आप अपने मनपसंद की सब्जियां इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए एंड प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर वीडियोस आप तक पहुंच सके। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। अल्लाह हाफिज़।